दोस्तों, आज के video में हम आपको बताएंगे कैसे आप अपने iCloud का जो storage है उसे upgrade कर सकते हैं। iCloud पे हमें 5 GB तक एक फ्री storage मिलती है, लेकिन हमारे फ़ोन पर कई बार हमारे जो डेटा होते हैं वो 5 GB से भी ज़्यादा हो जाते हैं, जिस वजह से iCloud का storage full हो जाते हैं तो हम बैकअप नहीं ले पाते हैं। तो इसलिए आपके iCloud का storage upgrade करना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो iCloud के storage को upgrade करने के लिए आपको सेटिंग्स पे चले जाना है और टैप करना है Apple ID name banner पे। यहाँ पे आपको iCloud पे टैप करना है। लेकिन दोस्तों, ये काम करने से पहले आपको एक काम करना बहुत ही ज़रूरी है, वो है आपके iCloud पे बैलेंस करवाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो iCloud पे टैप करने के बाद हमें नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और यहाँ पे देखिए हमें ऑप्शन मिल जाएंगे upgrade to iCloud plus। तो हमें यहाँ पे टैप करना है। iCloud storage आप एक बार खरीद लेंगे तो वो चाहे बाद में आप फैमिली शेयरिंग पे आपके फैमिली मेम्बर के साथ भी शेयर कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे हम देख सकते हैं हमारे सामने तीन ऑप्शन है, 50 GB, 200 GB और 2 TB तक। यहाँ से आप अपने ज़रूरत के हिसाब से कोई भी पैकेज चूज़ कर लीजिए। तो हम यहाँ से 50 GB का ही पैकेज लेंगे। तो हमने इसे यहाँ पे सिलेक्ट कर लिए हैं। अब हमें यहाँ पे नीचे upgrade to iCloud plus पे टैप करना है। यहाँ पे हमें हमारे पासवर्ड डाल देना है, टैप साइन इन। और यहाँ पे आप नीचे देख सकते हैं ये जो प्लान है ये हर महीने में आपके रिन्यू होंगे। तो यहाँ पे अगर आप रिन्यूअल से पहले इसे कैंसिल करना चाहते हैं, कम से कम इसे रिन्यू होने का एक दिन से पहले ही आपको कैंसिल करना पड़ेगा, वरना ये ऑटोमेटिकली रिन्यू हो जाएंगे और आपका iCloud का जो बैलेंस है वहाँ से बैलेंस कटा जाएगा। तो देखिए हमारे सामने कुछ ऐसे इंटरफेस आ चुके हैं। अब हमें यहाँ पे सब्सक्राइब पर टैप करना है। तो देखिए ये यहाँ पे डन हो गया है। हम यहाँ पे 50 GB का जो पैकेज है वो ख़रीद लिए हैं। अब हम यहाँ पे डन कर देंगे। तो इसी तरीके को फॉलो करके आप देख चुके हैं कि कैसे आप अपने iCloud का storage upgrade कर सकते हैं। आशा करते हैं हमारे video आपको अच्छे लगे होंगे। अगर video अच्छे लगे तो एक लाइक कर दे, शेयर कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें। धन्यवाद।